दोस्तों इस लेसन में मैं आप लोगों को अडोबी इलिस्टेटर में जिस बहुत ही इंट्रस्टिंग चीज से इंट्रिड्यूस करवाने वाला हूँ वो है मास्किंग दोस्तों मास्किंग एक ऐसी टेकनीक है जो हम इलिस्टेटर और फोटो शॉप दोनों ही सौफ्टेज में इस्तमाल करते हैं आगे चलके फोटो शॉप में भी मास्किंग हम डिफरेंट पर्पॉस के लिए बहुत दधा इस्तमाल करेंगे अच्छा मास्क बेसिकली होता क्या है दोस्तों मास्क का मतलब है नकाब यानि के मास्क की मदद से हम क्या करते हैं किसी भी चीज को हाइड कर सकते हैं और उसको रिवील कर सकते हैं तो यही काम हम इलिस्टेटर के अंदर मास्क की मदद से करेंगे इलिस्टेटर में दो तीन किसम के मास्क आम तोर पे हम यूज करते हैं और इनी तीनों टाइपस को मैं अभी आप लोगों के साथ डिसकस करूँगा तो चलते हैं इलिस्टेटर की तरफ और इलिस्टेटर में आज एक्सप्लोर करते हैं मास्क जी तो दोस्तों ये तीन किसम का मास्क इस वक्त आप लोगों के सामने यहां पे स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा है मैंने ये आप देख सकते हैं आपके लिए एक फाइल बना के रखी हुई है पहले से और इसमें आप देख सकते हैं कि लिखावाजी यहां पे ड्राउ इंसाइट और इसके लावा क्लिपिंग मास्क और जनाबियाली उपेसिटी मास्क ये तीन टाइपस हैं मास्क की जिनको हम इलिस्ट्रेटर के अंदर अभी हम एक्स्प्लोर करने वाले हैं और ये देखने वाले हैं कि यह हम किस तरह से अपलाई करेंगे और आपके सामने रिजर्ट जो है वो पहले से मैंने आपको दिखा दिया मौझूद है कि इसकी विज़ा से कितने इंट्रेस्टिंग हम एफेक्स क्रेट कर सकते हैं तो चले मैं जरा आप लोगों को मास्किंग जो है ये बताने लगा हूँ मैं अभी फिल हाल इस सारी आपजिक्स को और इन तीज़ों को साइट पर करता हूँ अचा सबसे पहले अब मैं आप लोगों को जो चीज़ बताने वाला हूँ वो है जी ड्रॉ इनसाइड तो सो ड्रॉ इनसाइड बहुत ही असान सी चीज़ है इससे पहले यहां पे मेरा जो कलर स्वाच है यह में जरा एक बार चेक कर लूँ यहां पे हाँ जी मेरे स्वाच जो है वो दे आर फाइन अच्छा ठीक है जी अच्छा दोस्तो अब मैं आप लोगो सबसे पहले ड्रॉइ इंसाइट के बारे में बताऊंगा दोस्तों मैं सबसे पहले क्या करता हूँ कि मैं यहां पे एक स्क्वेर ले लेता हूँ यह एक मैंने स्क्वेर ले लिया इसको मैं कोई भी ब्लू कलर दे देता हूँ अपनी मर्जी से कोई भी अच्छा अब बेसिकली यहां पे आएं हमारे पास यहां पर नीचे यह जो हमारी टूल बार है इसके बिलको नीचे यहां पर 13 डिफरिट उप्शन है सबसे बेखाए ओफिन है जो के हम आम तोर पर इस्तमाल करते हैं ये जिर ड्राव नॉर्मल दोसरो ड्राव नॉर्मल जो है यह हम सबस्दादा इस्तमाल करते हैं इसका मतलब यह है कि मैं कोई भी शेप जो है वो डिफरेंट शेप यहां पे बिल्कुल नॉर्मल तरीके से जो है वो बना सकता हूँ ठीक है यह देखें मैंने एक स्क्वेर लिया था उसके बाद मैंने एक सर्कल ले लिया अच्छा इसके बाद यहां पे हमारे पास एक और आप्शनल ड्रॉब बेहाइंड दूसरों यह ड्रॉब बेहाइंड क्या करता है मैं सर्कल को यहां से डिलीट करके दुबारा ड्रॉब करने लगा हूँ याद रखे अब मैं ड्रॉब बेहाइंड वले मोड में हूँ अब मैं यहां पे आके इस सर्कल को ड्रॉब करता हूँ तो यह देखें बाई डिफॉल्ट मेरा यह जो दूसरा आपजेक्ट है यह मेरे पहले आपजेक्ट के नीचे बेहाइंड जिसना के मेरा मोड बता रहा है ड्रॉब बेहाइंड इसके बेहाइंड जाके ड्रॉब हुआ है तो यानि के यहां पर यह जो मोड्स हैं इनकी मदद से हम यह देख सकते हैं कि हम जो है नॉमल मोड में ड्रॉब कर रहे हैं या हम जनाब याली behind draw कर रहे हैं तीसरी एक और हमारे पास यहां पर एक option मौजूद है जो के बहुत interesting है और वो basically अभी इस वक्त मैं आपको explore करवाना चाहरा हूँ मैंने इसको छोड़ा से zoom कर लिया है अच्छा ये जो तीसरी जो option है ये तब ही on होगी जब यहां पर आप object को click करेंगे जैसी मैं इसको यहां पर select करता हूँ यहां पर एक option आजाती जिए draw inside दोस्तों यह है वो masking की पहली type जो मैं आपको यहां पर बताना चाहरा हूँ यह आप देखें जैसी मैंने draw inside किया यहां पर एक border सा बना आ गया है और अब मैं क्या करता हूँ मैं यहां से circle लेके यहां पर draw करता हूँ अच्छा इस circle को मैं अपनी मर्जी से color दे देता हूँ red color मैंने दे दिये आप लोगों ने गोर किया कि जो circle मैंने draw किया वो मैंने draw तो पूरा एक बाहर अंदर किया इस shape के लेकिन वो आया सिर्फ और सिर्फ इस shape के अंदर है ठीक है जी सिर्फ इसके inside आ रहा है वो इसके बाहर हमें दिखाई ने दे रहा है हलांके बाहर भी जा रहा है यह देखें अगर मैं इसको थोड़ा सा बढ़ा करता हूँ तो यह circle की जो shape है वो बाहर भी मौझूद है लेकिन इस वक्त दिखाई सिर्फ अंदर आएगी क्योंके हम यहां पर drawing side के मोड में काम कर रहे हैं और यह हमारे पास है जनाबी आली हमारी एक पहली और सबसे ज़्यादा interesting सी जो एक type है mask की तो यह देखा आपने drawing side की मदद से हम किस तरह से mask लगा कि किसी भी एक shape के अंदर बाकी जो shapes है वो draw कर सकते हैं और वो उस shape से बाहर नहीं जाएंगे अब मैं वापस आता हूँ जी फिलहाल अपने normal mode के उपर normal drawing वाले पे अच्छा आप इसके बाद दूसरी जो एक चीज मैं आपको यहां पर बताना चाहरा हूँ दूसरा एक kind है जो type है यहां पर masking की वो है clip mask clip mask तोस्टो बेसिकली यह करता है कि यह एक object को दूसरे object में clip कर देता है यानि उसके अंदर जो है वो उसको cat कर देता है यह आप समझ सकते हैं ठीक है इस तरह से अच्छा मैं यहां पर क्या करता हूँ कि मैं यहां पर जनाबी अली एक एक मैंने box लिया एक और यह मैं एक box type ले रहा हूँ और इसका मैं color change कर रहा हूँ यहां से आके मैंने इसका color change कर लिया अच्छा मैं clip mask किस किस तरह लगा सकता हूँ दो तरीके मैं आपको बताने लगा हूँ clip mask लगाने के एक तो आप इन दोनों objects को मैंने select किया right click करके यहां पर option है make clipping mask यह देखें जैसे मैंने clip mask लगा है तो गोर करें यह मेरी object उपर पढ़ा हूँ है और यह मेरा object नीचे पढ़ा हूँ है दोनों को मैंने select किया right click किया make clipping mask किया जो मेरा उपर वाला object था वो जहां जहां पर overlap कर रहा था नीचे वाले object के साथ वहां पे उसके अंदर नीचे वाला जो object है वो जाहिर हो गया थीक है इसका मतलब है कि आपने जिस चीज को clip करना है mask करना है वो उपर होगी और जिस चीज के अंदर clip करना है वो नीचे होगी अच्छा जी ये किसी और तरीके से भी हम करके देखते हैं यही वाली चीज मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ कि मैं यहाँ पर на ली यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए ये बना के रखे हames मैं एक object लेता हूँ वही सा यह मैं एक polygon tool की मदद आहरा हूँ polygon tool की मदद से एक object मैंने लिया अब मैं क्या करता हूँ brush की मदद से यहां पर मैं कुछ shape जो है वो एक draw कर लेता हूँ ठीक है जी और इसको मैं फिल हाल यहां पर stroke दे देता हूँ इसको white यह देखें अच्छा अब मैं करूँगा क्या दोस्तों बलके इसको मैं stroke जो है वो इसका मैं थोड़ा सा change करता हूँ मैं इसका stroke जो है वो ले आता हूँ जनाबिया ली बलक में फिल हाल ठीक है जी अच्छा अब मैं करूँगा क्या मैंने basically इसको इसके उपर रखा और नीचे आपको पता है वो मेरी एक shape है दोनों को मैंने right click किया और यहां पे मैंने clip कर दिया तो यह आप देखें कि दोनों objects एक दूसरे के अंदर clip हो गए लेकिन अब यह जिसके अंदर मैंने इसको clip करना है mask करना है इसको मैं उपर निकालता हूँ यह बहुत interesting जो है वो feel मुझे आएगी यहां पे यह देखें right click करके make clipping mask यह देखें वो जो मेरा polygon था उसके अंदर अंदर मेरा जो brush था वो जो मैंने apply किया था वो आ गया है तो that means कि हमने क्या करना है कि shape को उपर रखना है और जिस चीज को clip करना है उसको हमने नीचे रखना है ठीक है और इस तरह से हमारा दोनों तरह से वैसे तो हम कर सकते है clip तो दोनों तरह से ही हो जाएगा लेकिन इस तरह से हमारा जो result है वो ज्यादा interesting हमें achieve हो सकता है अच्छा जी इसके बाद हम मैं क्या करता हूँ मैं यहाँ पर type कर लेता हूँ कुछ भी मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ जी summer यह देखें इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करता हूँ इसको मैं ले आता हूँ जी impact font में क्यूंकि वो थोड़ा सा जरा heavy font होता है यह देखें मैंने impact में लिख लिया summer अब मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर मेरे पास एक image पड़ा हूँ है बहुत interesting सा इसको मैं यहाँ पर drag करता हूँ यह काफी बड़ा image है इसको मैं थोड़ा छोटा करूँगा और छोटा करके मैं यहाँ से इसको embed कर लूँगा चैने अच्छा जी यह देखें समर का ही समर से कुछ मिलता जुलता ही हमारे पास image भी मौजूद है ठीक है और लेकिन अब हमने करना क्या है हमने करना यह है कि हमने यह जो समर लिखा वा है इसको हमने उपर लेके आना है इसको हम उपर रखते है और जो image है उसको हम नीचे रखते है था समर वाला, वो मेरे टेक्स्ट के अंदर क्लिप हो गया यह कितना खुबसूरत एक्ट जो है, वो यहाँ पर हमारे पास बन गया, और यह कितना इंट्रेस्टिंग जो क्लिप मास्क की मदद से हमने एक एक एक्फेक्ट जो है वो ये भी मैं आपको यहां पर ब्लू किलर districts कर लेता हूं, मैंने बॉक्स ले लिया। इसी बॉक्स को मैं रिपीट करता हूं और इसको मैं झा commentary मैं ये उपर कर रहा हूं अच्छा इस ऑपर मैंने जो बॉक्स रखा है इस box को मैं यहां से आके लगा लेता हूँ जी gradient gradient का मैं linear option के अंदर हूँ और मैंने angle यह रख लिया 60 अब दोस्तो होगा क्या कि जब मैं clip करूँगा clip mask लगाँगा तो यह जो black वाला area यह highlights में चला जाएगा और यह वाला area यहां पर darks आजाएगे आप note कीजिएगा आप मैं इसको mask किस्तने से करूँगा sorry इसको मैंने clip mask नहीं करना है इसको मैंने opacity mask लगाना है तो वो मेरे पास यहां पर transparency की यह option मौजूद है इसके अंदर जाके यहां पर देखें मैं इसको click करूँगा make mask और यह देखें हमारा जो है वो mask यहां पर apply हो गया ठीक है जी तो यह हमारा है जी opacity mask दोस्टो इलिस्ट्रेटर में इस lesson में आप लोगों ने masking की तीन different types है वो explore की जिनमें से सबस्जादा मैंने focus जो है वो clip mask के उपर रखे है क्योंके illustrator में clipping mask यह clip mask हम बहुत ज़्यादा randomly use करते हैं और यह बहुत interesting हमारे लिए जो है वो effects create करता है अच्छा इसी तरह से जो transparency वाला opacity mask मैंने आपको यहां पर इतना ज़्यादा ने बताया क्योंके इसी mask की form को हम photoshop में आगे चलके बहुत detail में layer mask के नाम से study करेंगे और यह वाली चीज वहां पर आपको काफी अच्छे तरीके से explore हो जाएगी तब आप लोगों ने इस mask की technique को study करना है explore करना है इंशाला तरह स्ट्रेटर के साथ next lesson में आप लोगों से मुलागात होगी